हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। इस वीडियो में देखेंगे jcert class 8 का मैथ प्रश्नावली 13.3। एक्चुअली मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, लेकिन वहां पर जो क्वेश्चन था वो बुक से मैच नहीं कर रहा था। मेरा बुक पुराना वाला था। यहाँ पर देखिए 2020-2021 में जो बुक आया था इसमें थोड़ा सा क्वेश्चन चेंज है। तो चलिए इसको बनाते हैं हम लोग। दिए गए मापों से चतुर्भुजों की रचना कीजिए। पहला नंबर देखिए, चतुर्भुज एम एन ओ पी जिसमें एम एन बराबर 6.5 सेंटीमीटर, एम पी बराबर 4.5 सेंटीमीटर, एम बराबर 60 डिग्री, कोण एन बराबर 90 डिग्री और कोण ओ बराबर 120 डिग्री। तो सबसे पहले हम लोग एक रफ चतुर्भुज बनाते हैं। ओके, रफ चतुर्भुज बनाना बहुत जरूरी है। तो मानकर चलिए देखिए यहाँ पर एम एन ओ पी है, तो यहाँ पर एक चतुर्भुज बनाते हैं। ये रफ है, क्लियर है। ये रफली मैं बना रहा हूँ, इसे लास्ट में मिटाना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पर हम लोग इसका नेमिंग करते हैं M N O P, clear है। इसी के अनुसार हम लोग, अ, यहाँ पर रियल वाला चतुर्भुज बनाएंगे। यहाँ पर देखिए कोण, अ, एन में 90 डिग्री है, यहाँ पर 90 डिग्री बनाना है। कोण ओ यहाँ पर 120 डिग्री बनाना है। उसके बाद देखिए एम एन 6.5 सेंटीमीटर, एम एन 6.5 सेंटीमीटर, फिर एम पी, एम पी यहाँ पर पी है 4.5 सेंटीमीटर। उसके बाद कोण एम 60, कोण एम यहाँ पर 60 डिग्री, फिर कोण एन 90 और कोण ओ 120 डिग्री। तो ये वाला चतुर्भुज बनाना है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए एक लाइन ड्रॉ करेंगे। उसके बाद यहाँ पर 90 डिग्री का कोण बनाएंगे एन, क्लियर है। यहाँ पर मैं लाइन ड्रॉ कर ले रहा हूं इस तरीके से देखिए। उसके बाद यहाँ पर 90 डिग्री का कोण बनाएंगे। तो चांद का मैं यूज कर रहा हूं, आप चाहे तो चाप से भी बना सकते हैं, चांद चाप दोनों से बनता है। यहाँ पर देखिए 90 है, यहाँ पर मैं मार्क कर दिया। उसके बाद यहाँ से यहाँ तक यहाँ पर बन गया हमारा 90। और देखिए यहाँ पर कोण एन है, तो ये इसको हम लोग कोण एन लिख देंगे। उसके बाद देखिए ऊपर हमारा एम है, क्लियर है, ये आसपास एम है। और देखिए एम एन का लंबाई दिया हुआ है 6.5 सेंटीमीटर। यहाँ पर देखिए एम एन का लंबाई 6.5 सेंटीमीटर। तो हम लोग सबसे पहले स्केल से 6.5 सेंटीमीटर चाप से हम लोग इसका लंबाई ले लेते हैं। यहाँ पर जीरो में सबसे पहले इसका जो नीडल है उसको रखेंगे। उसके बाद 6.5, यहाँ पर 6 आ गया। फिर देखिए 6.5 में आ चुका है, यहाँ पर रखेंगे हम लोग इसको। उसके बाद एक कट मार्क लगाएंगे। मार्क लगाने के बाद हम लोग इसको ऊपर तक ले आएंगे, जहां तक चाप से काटे हैं वहां तक।
यहाँ देखिए, यहाँ पर हमारा जो यहाँ पर पॉइंट है ये हमारा एम है। ओके, यहाँ पर देखिए ऊपर एम है तो यहाँ पर भी एम हो जाएगा। अब देखिए एम से इधर पी की ओर 60 डिग्री का कोण है, यहाँ पर देखिए 60 डिग्री। तो हम लोग क्या करेंगे, पेज को इस तरीके से पलट देंगे। पलटने के बाद हम लोग 60 डिग्री का कोण बनाएंगे। चलिए मैं चाप से फिर से बना ले रहा हूं, चांद से। आप चाप से भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए यहाँ पर जो बिंदु है उसको ये वाला बिंदु से यहाँ पर जो दिख रहा है क्रॉस मार्क, यहाँ से इसको मैच करना है। उसके बाद इधर लाइन को सीधा रखना है। उसके बाद 60 डिग्री, यहाँ से 10 20 30 40 50 60, यहाँ पर 60 डिग्री आ रहा है। फिर इसको हम लोग अब मिलान कर देंगे इस तरीके से। उसके बाद देखिए यहाँ पर हम लोग इसको लिखेंगे 60 डिग्री, क्लियर है। अब इसको फिर से हम लोग सीधा कर लेते हैं इस तरीके से। उसके बाद देखिए अब यहाँ पर ओ है, ये क्या है, ओ। ओ में हमारा 120 डिग्री है। तो उससे पहले यहाँ पर देखिए एम पी, एम पी कितना है, 4.5। तो फिर से हम लोग स्केल में नाप लेते हैं 4.5, यहाँ पर 4.5, यहाँ पर रखेंगे जीरो में, फिर 4 यहाँ पर आ गया, उसके बाद 4.5 यहाँ पर देखिए आ चुका है 4.5, क्लियर है। तो इसको यहाँ पर रखेंगे, उसके बाद 4.5 एक कट मारेंगे यहाँ पर। तो ये जो बिंदु कटा है यहां से यहां तक का लंबाई 4.5 है और यहाँ पर P है तो ये वाला हो जाएगा P। यहाँ पर हम लोग लिखते हैं इसको 4.5 सेंटीमीटर और ये वाला है 6.5 सेंटीमीटर। अब देखिए देखिए यहां से हम लोगों को इधर कोण बनाना पड़ेगा, यहां से, यहां से 120 से इधर नहीं बनेगा क्योंकि कहां से स्टार्ट करें, यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर, कहां पर 120 बनाना है ये क्लियर नहीं है। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर कोण कितना है, एक्चुअल में यहाँ पर कोण नहीं दिया हुआ है, लेकिन अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर देखिए 90 डिग्री है, 60 डिग्री है, 120 डिग्री है और यहाँ पर कोण है। चारों कोनों को जोड़ते हैं तो कितना होता है 360 डिग्री, क्लियर है ना। यहाँ पर चतुर्भुज के अंतःकोणों का योग 360 डिग्री, तो 360 डिग्री है। तो इस तरीके से देखिए 60 प्लस यहाँ पर 90 प्लस फिर 120, 120 प्लस यहाँ पर कोण P, कोण P बराबर 360 डिग्री, 360 डिग्री होता है, क्लियर है। तो अब हम लोग सबको जोड़ देते हैं। देखिए यहाँ पर जीरो हो जाएगा, उसके बाद दो और नौ ग्यारह, ग्यारह और छह सत्रह, हाथ में एक, एक और एक दो, तो इस तरीके से 270। फिर यहाँ पर प्लस कोण पी, फिर कोण पी बराबर 360 डिग्री माइनस 270 डिग्री, दो सौ तीन सौ साठ में 270 माइनस करेंगे तो 90 बचेगा। तो इस, तर, इस तरीके से कोण पी बराबर 90, तो यहाँ पर हम लोगों को 90 डिग्री का एक कोण बनाना पड़ेगा। तो चलिए मैं इसे सीधा कर लेता हूँ, इसको मतलब पलट लेता हूँ ताकि 90 डिग्री हम लोग बना सके। तो देखिए यहाँ पर जो बिंदु है उसको इससे मैच करना है इस तरीके से। उसके बाद इधर वाला लाइन को मैच करना है और 90 डिग्री यहाँ पर है, देखिए यहाँ पर 90 है। अब इसको हम लोग मिला देते हैं यहाँ से लेकर यहाँ तक। अब देखिए यहाँ पर एक चतुर्भुज बन चुका है, चतुर्भुज बन चुका है। यहाँ पर हमारा देखिए ओ है, ओ, और यहाँ पर 120 डिग्री होना चाहिए। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए 120 डिग्री का यहाँ पर कोण बन चुका है, 120 में आया है ये वाला लाइन। ओके, तो चलिए इस तरीके से हम लोग का ये जो कंस्ट्रक्शन है, रचना है, कंप्लीट होता है। यहाँ पर 120 डिग्री और बस इतना ही है, क्लियर है। तो यहाँ पर देखिए मैं जो रफ किया था इसे मिटा देता हूँ ताकि आप लोगों को ज्यादा दिक्कत ना हो। और आप जब नोट बनाइएगा तो जो रफ में बनाए रहिएगा उसे मिटाना जरूरी है। ओके, तो इस तरीके से हमारा रचना कंप्लीट होता है चतुर्भुज एम एन ओ पी, जिसमें एम एन बराबर देखिए एम एन बराबर छह दशमलव पांच सेंटीमीटर और एम पी, एम पी बराबर चार दशमलव पांच सेंटीमीटर, कोण एम बराबर साठ डिग्री, कोण एन बराबर देखिए नब्बे डिग्री और कोण ओ बराबर एक सौ बीस डिग्री। क्लियर है। तो हमारा रचना कंप्लीट हुआ। अब लोग बढ़ते हैं सेकेंड नंबर की ओर। सेकेंड नंबर देखिए चतुर्भुज ए बी सी डी, जिसमें ए बी बराबर चार सेंटीमीटर, बी सी बराबर छह दशमलव पांच सेंटीमीटर, कोण ए बराबर नब्बे डिग्री, कोण बी बराबर पचहत्तर डिग्री और कोण सी बराबर एक सौ दस डिग्री। तो चलिए इसका भी हम लोग एक रफ चतुर्भुज सबसे पहले बना लेते हैं। यहाँ पर ए बी सी डी है, तो देखिए ये एक हमारा चतुर्भुज मानकर चलिए, इसका हम लोग नाम लिख देते हैं ए बी सी डी। फिर यहाँ पर देखिए ए बी बराबर चार सेंटीमीटर, ए बी बराबर चार सेंटीमीटर है। फिर बी सी बराबर छह दशमलव पांच, बी सी छह दशमलव पांच सेंटीमीटर। फिर कोण ए बराबर नब्बे, यहाँ पर नब्बे, कोण बी यहाँ पर, कोण बी यहाँ पर हो जाएगा पचहत्तर डिग्री। फिर कोण सी बराबर एक सौ दस, सी यहाँ पर है एक सौ दस। तो ये हमारा चतुर्भुज रफ चतुर्भुज है, इसको बनाना है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देखिए आधार बनाएंगे ए बी बराबर चार सेंटीमीटर। मैं स्केल से ड्रॉ कर लेता हूं।
ए बी बराबर चार सेंटीमीटर। देखिए यहाँ पर चार है और यहाँ पर जीरो है, जीरो से चार तक आ गया। तो ये हमारा ए है, ये बी है और यहाँ पर चार सेंटीमीटर। उसके बाद देखिए कोण बी से पचहत्तर डिग्री, ओके पचहत्तर डिग्री। तो चलिए हम लोग यहाँ पर लिखते हैं पचहत्तर डिग्री कोण बनाते हैं। सबसे पहले चांद को यहाँ पर रखकर, आप चाहे तो चाप से भी बना सकते हैं। पचहत्तर डिग्री, दस बीस तीस चालीस पचास साठ सत्तर पचहत्तर यहाँ पर है। मैं यहाँ पर इसे मार्क कर लेता हूँ, फिर इसे ज्वाइन कर देता हूँ इस तरीके से। यहाँ पर पचहत्तर डिग्री का कोण बन चुका है। फिर यहाँ पर देखिए कोण ए में, कोण ए में नब्बे डिग्री है, तो यहाँ पर नब्बे डिग्री बनाना पड़ेगा। कोण ए बराबर नब्बे डिग्री, यहाँ पर देखिए नब्बे है, यहाँ पर डॉट किया मैं, उसके बाद इसको मिला देना है इससे। ये देखिए नब्बे डिग्री हो गया, यहाँ पर नब्बे डिग्री। अब ऊपर देखिए यहाँ पर कितना है एक सौ दस डिग्री, लेकिन बी सी बराबर छह दशमलव पांच, बी सी बराबर छह दशमलव पांच दिया हुआ है, तो बी सी, सी तो इधर है देखिए इस साइड में, सी इस साइड में कहीं पर होना चाहिए, बी सी छह दशमलव पांच। तो यहाँ पर देखिए छह दशमलव पांच हम लोग लंबाई लेंगे, यहाँ पर जीरो में मैं रख दिया। उसके बाद यहाँ पर देखिए जीरो में रखने के बाद यहाँ पर छह है और फिर छह दशमलव पांच यहाँ पर आ चुका है। ओके, तो हम लोग अब इसको रखेंगे यहाँ पर, फिर छह दशमलव पांच एक चाप काटेंगे, यहाँ पर कट गया छह दशमलव पांच। उसके बाद अब देखिए यहां से कितना बनाना है, एक सौ दस डिग्री का कोण बनाना है। यहाँ पर देखिए एक सौ दस डिग्री, तो हम लोग इसको पलट देंगे अपना पेज को, उसके बाद चाप लेंगे और एक सौ दस डिग्री का कोण बनाएंगे। यहाँ पर ये हो गया, यहां से ज्वाइन। अब एक सौ दस देखिए दस बीस तीस चालीस पचास साठ सत्तर अस्सी नब्बे सौ, एक सौ दस, यहाँ पर एक सौ दस है, तो यहाँ पर डॉट करना पड़ेगा एक, उसके बाद इस डॉट को इसके साथ मिलाना पड़ेगा। क्लियर है? तो यहाँ पर बन गया एक सौ दस डिग्री का कोण। उसके बाद हम लोग ये वाला लाइन को आगे मिला देते हैं, मिला देते हैं इसको ताकि पूरा चतुर्भुज बन जाए। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पर ए है, बी है, फिर यहाँ पर देखिए सी और इधर डी। क्लियर है? तो ये हमारा चतुर्भुज बन चुका है, जो चतुर्भुज का हम लोगों को जरूरत था। उसके बाद ये जो रफ है इसे आप लोगों को मिटा देना है। अब देखिए चतुर्भुज ए बी सी डी है यहाँ पर, जिसमें देखिए कोण सी बराबर 110 डिग्री, कोण सी बराबर 110 डिग्री है, कोण बी बराबर 75 डिग्री है, उसके बाद कोण ए बराबर 90 डिग्री है और बी सी बराबर 6.5, बी सी बराबर 6.5 सेंटीमीटर। उसके बाद देखिए ए बी बराबर, ए बी बराबर 4 सेंटीमीटर। इस तरीके से हमारा रचना कंप्लीट होता है। क्लियर है? I hope सब समझ में आ गया होगा। कोई दिक्कत हुई तो मुझे कमेंट कर दीजिए। हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट थ्री नंबर की ओर। अब बढ़ते हैं थ्री नंबर की ओर। थ्री नंबर का क्वेश्चन है समांतर चतुर्भुज पी क्यू आर एस जिसमें पी क्यू बराबर छह सेंटीमीटर, क्यू आर बराबर पांच सेंटीमीटर, कोण पी बराबर पचपन डिग्री, कोण आर बराबर एक सौ दस डिग्री, कोण एस बराबर नब्बे डिग्री। तो देखिए सबसे पहले समझिए समांतर चतुर्भुज क्या है। आयत आप जानते होंगे, आयत इस तरीके से रहता है। क्लियर है? आयत इस तरीके से रहता है, ऊपर का भुजा नीचे के बराबर और दाएं का बाएं के बराबर रहता है और यहाँ पर नब्बे डिग्री रहता है। तो समांतर चतुर्भुज भी इसी तरीके से रहता है, बस अंतर इतना है कि यहाँ पर नब्बे डिग्री रहता है आयत में और समांतर चतुर्भुज में यहाँ पर नब्बे डिग्री नहीं रहता है। यहाँ पर या तो कम हो सकता है या फिर यहाँ पर ज्यादा हो सकता है। क्लियर है? लेकिन ऊपर का भुजा नीचे के बराबर और इधर जो आमने का भुजा है सामने के बराबर होगा। क्लियर है? जो राइट में भुजा है लेफ्ट के बराबर होगा, ऊपर का नीचे के बराबर, तो आमने सामने का भुजा बराबर होता है। इसको बोलते हैं समांतर चतुर्भुज। एक्चुअली देखिए इसके अकॉर्डिंग अगर हम लोग चतुर्भुज बनाते हैं तो कुछ इस तरीके से बनता है। क्लियर है? ये मैंने बनाया है तो इसे मैं आप लोगों को नहीं बताऊंगा। अगर आप इसे बना सकते हैं तो जरूर बनाइए और मुझे कमेंट जरूर कीजिए कि मैं ये बना लिया, मैंने ये बना लिया। क्लियर है? शायद हो सकता है कि मैं गलत हूं, पर मुझे लगता है कि ये क्वेश्चन में कुछ प्रॉब्लम है। अगर आप कोई बना पाइएगा तो कमेंट करके जरूर बताइए मुझे। क्लियर है ना? क्योंकि मुझसे ये मैथ थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है, कहीं पर या तो क्वेश्चन में मिस्टेक है या फिर क्या, मुझे पता नहीं। क्लियर है? तो ये थ्री नंबर मैं आप पर छोड़ रहा हूँ, इसे आप खुद से कर लीजिएगा क्योंकि ये थोड़ा डिफिकल्ट है। अगर कोई भी व्यूअर कोई देख रहे हैं और अगर आप इसे बना लिए तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिर देखिए नेक्स्ट फोर नंबर, फोर नंबर का क्वेश्चन है आयत पी क्यू आर एस जिसमें पी क्यू बराबर छह सेंटीमीटर, क्यू आर बराबर आठ सेंटीमीटर। क्लियर है? फोर नंबर का। और ये जो ओल्ड बुक है मतलब कि 2018, 2019 और 2020, इसमें जो बुक आया था उसमें सेम क्वेश्चन है, तो वहां पर मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है वीडियो। आप डिस्क्रिप्शन पर जाइएगा, वहां पर इसका लिंक मिल जाएगा, वहां से बना सकते हैं। वीडियो इतना ही था। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ आप तक नोटिफिकेशन चली जाए। Thank you for watching my video. Have a good day.